आज हम आप लोगों को बताएंगे महा भारत के चार उन युद्धाओं के बारे में जिन्होंने महा भारत में युद्ध नहीं किया अगर वा युद्ध करते तो साइद महा भारत की कहानी आज कुछ और ही होती उनके युद्ध करने से पांडों की बजाए कौरों की विजय निश्चित थी और जिसे भागवान स्री क्रेश्न भी सायद नहीं रोक पाते तो आखिर कौन थे या युद्धा जो इतने सक्ति साली थे जिनके नाम से ही लोग कापने लगते थे एक तो ऐसा युद्धा था जिसका नाम सुनते ही स्री क्रेश्न भी सोच में पढ़ गए थे तो आखिर कौन थे या युद्धा इनके बार में जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से नियुद्धन करूँगा तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें और वीडियो बनाने में हमारा होसला बढ़ाएं ताकि हम एसे ही इतिहास की और नई नई रहस में जानकारिया आप तक पहुँचा सकें तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं उन सक्तिसाली योधाओं के बारे में जिन्होंने महाभारत में युद्ध नहीं किया और अगर युद्ध करते तो महाभारत की कहानी बदल कर रख देते तो जानते हैं उन योधाओं के बारे में युद्ध तुस्टू कवरों का भाई जिसने इदिश्टिर के समझाने पर युद्ध के एन वक्त पर कवरों का साथ छोड़कर पांडों का साथ देने का निश्चे किया अपनी तरफ आने के बाद इदिश्टिर ने इक इसेस रणनीती के तहट युद्ध तुस्टू की योगिता को देखते हुए योध्धाओं के लिए हथियारों और सरद की अपूर्ती विवस्था का प्रबंद करने के लिए नियूत किया कवरों की सेना कमजोर हो गई थी क्योंकि वे कवरों की सेना और उनकी सक्ति का संपूर ग्यान रखते थे और कहते हैं कि जब इदिश्टिर सरीर के साथ स्वर्ग जाने लगे अब उन्होंने परिक्षित को राजा और योधिस्टू को उनका संवरचक बना दिया था महत्मा विदूर हस्तनापूर के महामंत्री होने के कारण कौरों के पक्ष से जुड़े हुए थे उनकी निष्टा महराज दिद्राष्ट को समर्पित थी उनकी निष्टा सत्य के लिए भी थी इसलिए वा पांड़ों पक्ष के लिए भी स्रिद्धार रखते थे पांडों के वन्वास और अग्यातवात के समय में उनकी माता कुंती विदुर जी के घर में ही रहती थी और विदुर जी ने कुंती की देख बाल की थी उनके लिए धर्म संकर था कि वा किसकी और से लड़ेंगे इसलिए उन्होंने युद्ध में भाग नहीं लिया था द्राष्ट की भी बहुत इच्छा थी कि वा युद्ध करें परंद अंधे होने के कारण वे युद्ध में सामिल नहीं हो सकते थे उन्होंने अपनी और से द्रियोधन को पुरा कारोभार सोप दिया था और द्रियोधन में राजा का उत्रा अधिकारी बनकर अपनी सेना का संचालन किया था इनकी और से पितामा भीष, गुरु द्रोण, गुरु कुल ग्रपाचार सगे संबंदी आदि ने द्रियोधन का साथ दिया था और द्रियोधन ने अपने पक्ष में गेरा अक्षणी सेना एकत्र करके पांडो के समक्ष भीसर चुनोती पेश की थी तो ये थे दद्राष्ट जो युद्ध में भाद लेना चाहते थे पर भाद नहीं ले सके बरबरीक भीम पोत्र और घटोट कत्र के पुत्र दानवीर बरबरीक के लिए तीन बाण ही काफी थे जिसके बल पर वे गोरों और पांडों की पुरी सेना को समाप्ष कर सकते थे इसलिए भगवान श्रीक्रिष्ण ने दान में उनका सीस मांग लिया था और उनकी इच्छा थी कि वह महाभारत का युद्ध देखें तो स्रीक्रिष्ण ने उनको वरदान देकर उनका सीस एक जगा पर रख दिया जहां से उन्होंने महाभारत का संपूर युद्ध देखा कहते हैं कि जब वे कोरों की सेना को देखती तो उदर तबाही मच जाती थी और जब वे पांडों की सेना की और देखते थे तो उदर की सेना भी डर जाती थी ऐसे में उनका सीस दूर पहाली पर इस्ठापित कर दिया गया था युद्ध की समाप्ती पर पांडवी आपस में जगरने लगे और युद्ध में विजई का स्री किसको जाता है इस पर स्री कृष्ण ने उन्हें सुझा दिया कि बर्बरीक का सीज संपूर युद्ध का साक्षी है अता उससे बेहतर निर्णायत बला कौन हो सकता है फिर वे सबी सीज के पास गए और उन सबी को बर्बरीक के सीज ने उतर दिया कि उन्हें तो युद्ध भूमी में चारो और स्री कृष्ण का सुदर्शन चक्री घूमता हुआ दिखाई दे रहा था जो कि सत्रु सेना को काट रहा था महाकाली दुरगा स्री कृष्ण के आदेश पर सत्रु सेना का रक्त प्याले में भरकर उसका सेवन कर रही थी